आज हम बनाएंगे makki ki chapati aur sarson saag की रेसिपी। सर्दियों की फेमस रेसिपी है ये। इसको हम बहुत इजी और ट्रेडिशनल वे में बनाएंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। देखते हैं अपने आज की रेसिपी। Sarson ka saag बनाने के लिए मैंने ये कुछ चीज़ें ली हैं। पालक है, इसको अच्छे से मैंने साफ़ किया है और अच्छे से धो लिया है। ये सरसों है, इसको भी अच्छे से साफ़ करके धो लिया है और इसमें जो बहुत ज़्यादा मोटे डंडे थे उनको निकाल दिया है। इसमें मैंने बथुआ, मेथी और सोया को बराबर क्वांटिटी में काट के रखा है। पालक को मैं सरसों से आधा लूँगी और जो बथुआ, मेथी और सोया लिया है उसको पालक से भी थोड़ा-थोड़ा कम रखेंगे। अच्छे से काट लेंगे सभी चीज़ों को। काट के सभी चीज़ों को कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। साग को हम हेल्दी वे में बनाएंगे, इसीलिए बथुआ, सोया, मेथी, पालक, सरसों सभी को कट करने से पहले ही धो लेंगे, जिससे इसमें जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो इसी में रहेंगे, बाहर नहीं निकलेंगे। इसी तरीके से सभी चीज़ों को कुकर में डाल लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे, पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा नमक, और कुकर को बंद करके बॉयल होने के लिए गैस पे रख देंगे। इसको चार से पाँच सीटी आने तक बॉयल करेंगे और कुकर की गैस को खुद से निकल जाने देंगे। जब कुकर की गैस निकल जाएगी, इसको ओपन करेंगे और देखिए साग इस तरीके से होगा कुछ। अभी इसमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा है। पच्चीस से तीस मिनट इसको धीमी आंच पे धीरे-धीरे पकाएंगे और अच्छे से मैश कर देंगे इसको, तो जो साग है बहुत अच्छे से पक जाएगा और इसका टेक्सचर भी थिक हो जाएगा। इसी तरीके से मैश करते रहेंगे। ये थोड़ा सा मैंने लहसुन लिया है, अदरक, दोनों को ग्रेट कर लिया है, मिक्स कर देंगे। यहाँ पर इसको मिक्स करने से इसमें बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा और ये धीमी धीमी आंच पे पक भी जाएगा। इसी तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो मथानी से भी साग को मैश कर सकते हैं, उससे और भी अच्छे से मैश हो जाएगा। इसी तरीके से साग को धीमी धीमी आंच पे पकाएंगे और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। साग को अच्छे से मैश कर लेंगे। आप देख सकते हैं अच्छे से मैश हो चुका है साग। यहाँ पर मैंने ये वन टेबल स्पून के करीब मक्की का आटा लिया है। इसका घोल बना लेंगे और इसमें इसको ऐड कर देंगे। मक्की के आटे को ऐड करने से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, इसलिए आप प्रिफर कीजिए कि आप मक्की के ही आटे का यूज़ करें। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ध्यान रखें हम इसमें लम्स ना पड़े। इसको हम इसी तरीके से चलाते रहेंगे और धीमी धीमी आंच पे पकाएंगे। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक जो मक्की का आटा इसमें ऐड किया है वो अच्छे से पक ना जाए और इसी में डिज़ोल्व हो जाए। ये देखिए कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। इसी कंसिस्टेंसी में रखना है। इसी तरीके से बीच-बीच में चलाते रहेंगे। ध्यान रखें साग नीचे से जले ना।
देखिए साग ऑलमोस्ट पक चुका है। इसी तरीके से चलाते रहेंगे। मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और अब इस चलते हैं इसमें तड़का लगाने के प्रोसेस में। तड़का लगाने के लिए किसी बर्तन में ऑयल डालेंगे। आप इसकी जगह पे घी का भी यूज़ कर सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाए तब थोड़े से ये सरसों के दाने डालेंगे, थोड़ा सा ये जीरा, ये लाल मिर्च, ये कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ी सी ये अदरक है, इसको मैंने ग्रेट कर लिया था। 30 से 40 सेकेंड के लिए सभी चीज़ों को रोस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा ये लहसुन है, इसको भी रोस्ट कर लेंगे थोड़ी देर के लिए। सभी चीज़ों को भूनने के बाद में ये कटी हुई प्याज डालेंगे, इसको भी भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। ये देखिए इसी तरीके से चलाते रहेंगे। प्याज भुन चुकी है। यहाँ पर मैं ये हींग डाल रही हूँ। हींग इसका सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, तो आपको स्किप नहीं करना है। थोड़ा सा ये हल्दी पाउडर ऑप्शनल है, थोड़ा सा ये धनिया पाउडर, थोड़ा सा मैं ये गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। इसके अलावा हम ज़्यादा मसाले इसमें यूज़ नहीं करेंगे। मसालों को अच्छे से भून लेंगे। जो मसाले हैं वो कच्चे नहीं रहने चाहिए। मसाले भुन चुके हैं। यहाँ पर हम ये कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे। इसको भी मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ में अच्छे से। थोड़ा सा नमक ये ऐड करेंगे यहाँ पर। ध्यान रखना है नमक पहले से ही साग में है तो उसी हिसाब से डालिए। अच्छे से मिक्स करके और इसको कुक होने के लिए कवर कर देंगे। ये दो से तीन मिनट इसको पकाएंगे जिससे जो टमाटर हैं अच्छे से पक जाएंगे। तीन मिनट के बाद में चेक करते हैं, टमाटर पक चुके हैं। इनको अच्छे से मैश कर लेंगे इसी तरीके से चम्मच की हेल्प से। टमाटर को अच्छे से कुक कर लेना है, सजे नहीं रहने चाहिए, नहीं तो वो साग में अच्छे नहीं लगते हैं। देखिए इसी तरीके से जो टमाटर है उसका मैंने पेस्ट बना लिया है। इसी तरीके से आपको भी मैश कर लेना है। यहाँ पर जो साग है उसको ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स करके पकाएंगे। ये देखिए इसी तरीके से चलाते रहेंगे। मसालों के साथ में भी साग को धीमे धीमे तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए कंसिस्टेंसी भी एकदम ठीक है। इसी तरीके से चलाते रहेंगे। सर्दियों में makki ki chapati के साथ में sarson ka saag बहुत अच्छा लगता है। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ईजीली आप लोग बना पाएंगे इसको। ये देखिए साग बन चुका है।
और गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। अब बनाते हैं makki ki chapati. इसके लिए मैंने ये मक्की का आटा लिया है। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए आटा लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से पानी को मैंने गर्म कर लिया है, जिससे जो आटा है वो टूटेगा नहीं। मैंने ये प्योर मक्की का आटा लिया है, इसमें कोई भी दूसरा आटा यूज़ नहीं किया है। दूसरा आटा ऐड करने से इसका जो टेस्ट है वो उतना अच्छा नहीं आता है, इसीलिए मैंने ये प्योर मक्की का आटा रखा है। इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए आटा लगाएंगे। ये इस तरीके से, इसी प्रोसेस से आप बहुत ईजीली आटा लगा पाएंगे। इस तरीके से आधा आटा आपको लेना है और फिर उसी में ऐड कर देना है, फिर से आधा लेना है। इसी प्रोसेस से आपको आटा लगाना है। ये दो से तीन मिनट तक ऐसे ही करेंगे तो जो आटा है वो एकदम चिकना हो जाएगा। आप चाहें तो makki ki chapati बेल के भी बना सकते हैं, लेकिन ट्रेडिशनल वे में हम ऐसे ही बनाते हैं। बेलने से क्या होता है, जो makki ki chapati है उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। आटा लग चुका है, इसमें से ये थोड़ा सा आटा ले लेंगे और इस तरीके से रोल करते हुए इस तरीके से बॉल बना लेंगे इसकी। ऐसे ही करते हुए इसको चिकना कर लेंगे और हथेली पे रख के उंगलियों की हेल्प से इसको बड़ा करेंगे। देखिए इस तरीके से थोड़ा सा पानी लगा लेंगे हाथ में और लोई को बड़ा करेंगे इस तरीके से। देखिए इस तरीके से। अभी ये पीछे वाली हथेली से धीमे धीमे प्रेस करते हुए साइड से पहले चपाती को पतला करेंगे। इसी तरीके से प्रेस करते हुए चपाती को बनाएंगे और इसको बड़ा करेंगे। आप लोग बहुत आसानी से इस चपाती को बना सकते हैं। ये देखिए, बस थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जो आटा है वो अच्छे से लगाना है। जब तक चिकना ना हो जाए तब तक उसको गूंदना है। आटे के लिए जो पानी रखना है वो गर्म रखना है, जिससे जो आटा है वो फटता नहीं है। आप देख सकते हैं चपाती बन चुकी है। अभी इसको सेंक लेते हैं। तवा मैंने पहले से गर्म होने रख दिया था, इसको डाल दिया है तवे पे। जब चपाती एक साइड थोड़ी सी पक जाए तब इसको पलट देंगे और दूसरी तरफ भी चपाती को सिकने देंगे। ये देखिए चेक कर लेंगे, जब सिक जाए तब इसको इस तरीके से धीमी आंच पे सेंक लेंगे। ये देखिए पलट पलट के और घुमा घुमा के चपाती को सेकना है। एक ही जगह नहीं सेकना है, नहीं तो चपाती जल जाएगी। इसी तरीके से घुमा घुमा के चारों तरफ से चपाती को सेकना है। आप लोग भी इस तरीके से makki ki chapati ज़रूर बना के देखिए। ये चपाती खाने में बहुत अच्छी लगती है, बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। ये देखिए, और बहुत आसानी से आप इसको बना सकते हैं। इसी तरीके से घुमा घुमा के सेंक लेंगे चारों तरफ से चपाती को।
देखिए पलटते रहेंगे, नहीं तो चपाती जल सकती है। चपाती को क्रंची होने तक सेकना है। चपाती सिक चुकी है। इसके ऊपर बटर या घी लगा के इसको सर्व करेंगे गर्मा गर्म सरसों के साग के साथ में। ये लीजिए गर्मा गर्म सरसों का साग, इसमें भी बटर या घी डालेंगे। और ये रही गर्मा गर्म makki ki chapati. आप भी इस सरसों के साग और makki ki chapati की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए। सर्दियों में तो ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है और ये बहुत अच्छी लगती है खाने में और बहुत ईजीली आप इसको बना सकते हैं। सरसों के साग और makki ki chapati की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए और जो भी आपका एक्सपीरियंस हो आके शेयर कीजिए। और अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.